तो दोस्तों, आज हम indian missile Series के वीडियो में भारत के multi barrel rocket launcher Pinaka के बारे में जानेंगे। बेसिकली Pinaka के नाम से भारत के द्वारा मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर के डेवलपमेंट किया गया है और इसका development totally Defence Research and Development Organisation के द्वारा किया गया है। दोस्तों, Kargil के लड़ाई में Pinaka मिसाइलों को पहली बार किसी एक्शन में भूमिका लेने का अवसर मिला और इस दरमियान मिसाइल ने अपना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया। दोस्तों, Pinaka सीरीज के मल्टी बैरल रॉकेटों को Indian Army के रॉकेट आर्टिलरी के रूप में डेवलप किया गया है और ये एक ऐसा सिस्टम है जो अपने लॉन्चर में एक साथ 12 रॉकेटों को कैरी कर सकता है और वो भी हाई एक्सप्लोजिव वॉरहेड के साथ। और रिपोर्ट में बताया जाता है कि ऐसे 12 रॉकेटों को Pinaka सिस्टम सिर्फ 44 सेकंड में salvo में दाग सकता है। दोस्तों, Pinaka मिसाइलों के अगर टोटल सीरीज को देखा जाए तो इस सीरीज में कई तरीके के मिसाइलों के डिजाइन और डेवलपमेंट किया जा चुका है और कई मिसाइलों के ऊपर भारत अभी भी काम कर रहा है। इस सीरीज के जो सबसे पहला मिसाइल है वो है Pinaka Mark 1, जो कि 37.5 किलोमीटर रेंज वाले एक बेस मिसाइल है, जबकि इसके बाद मार्क 1 को थोड़ा और मजबूत बना के या फिर कहे तो अपग्रेड करके मार्क 1 एनहांस मिसाइल का डेवलपमेंट किया गया है, जो कि 45 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है। दोस्तों, मार्क 1 और मार्क 1 एनहांस दोनों ही मिसाइल फिलहाल इंडियन आर्म फोर्सेस में इस्तेमाल हो रहा है, जबकि इसके अलावा भारत द्वारा Pinaka मार्क 2 मतलब 60 किलोमीटर रेंज वाले Pinaka सीरीज के मिसाइलों का भी डेवलपमेंट किया गया है और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक ये भी सर्विस में है। जबकि इसके बाद गाइडेड Pinaka प्रोजेक्ट के अंतर्गत 75 किलोमीटर रेंज वाले Pinaka मिसाइलों के डेवलपमेंट किया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक ये फिलहाल अंडर डेवलपमेंट है। Pinaka सीरीज के एक छोटे कैलिबर के मिसाइल के भी डेवलपमेंट किया जा रहा है, जिसे E R R one twenty two मतलब 122 मिलीमीटर के कैलिबर वाला मिसाइल कहा जाता है। फिलहाल ये अंडर टेस्ट फेज में है और रिपोर्ट में बताया जाता है कि ई आर आर मिसाइलों के रेंज करीबन 40 किलोमीटर तक हो सकता है। Pinaka मार्क 2 के एक एक्सटेंडेड रेंज वर्जन के ऊपर भी भारत काम कर रहा है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि फिलहाल ये अंडर टेस्ट है और हाल ही में ही इसका टेस्ट किया गया था और ये मिसाइल करीबन 90 किलोमीटर के रेंज में काम कर सकता है। जबकि Pinaka सीरीज के सबसे ताकतवर मिसाइल के ऊपर भी भारत काम कर रहा है, जिसे Pinaka मार्क 3 या फिर 120 किलोमीटर रेंज वाले Pinaka मिसाइल भी कहा जा सकता है। दोस्तों, Pinaka सीरीज के मिसाइलों के अगर लंबाइयों को देखा जाए तो ये अलग अलग लेंथ के हैं, जिनमें 2.91 मीटर से शुरू करके 5.17 मीटर के मिसाइल तक शामिल है। जबकि इसके डायमीटर को अगर देखा जाए तो E R R one twenty two missile सिर्फ 122 मिलीमीटर के डायमीटर वाला मिसाइल है, जबकि इस सीरीज के बाकी सभी मिसाइल मतलब Pinaka mark 1, mark 1 enhance, mark 2, extended range mark 2, guided Pinaka और Pinaka मार्क 3 सभी 214 मिलीमीटर के मिसाइल होगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।